नमस्कार दोस्तों, मैं गुड्डू सर आप सभी के इस वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपके सामने ये क्वेश्चन लेकर आया हूं जो कि आयु से रिलेटेड है और ये क्वेश्चन जो है टेट, super TET और दरोगा में भी पूछा जा चुका है। तो इस ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। इस क्वेश्चन को चलिए लगाते हैं, लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबाएं। तो चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को लगाते हैं, देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन में लिखा है, एक व्यक्ति तथा उसके पुत्र की आयु का योग पैंतालीस है। पांच वर्ष पहले उनके आयु का गुणनफल उस समय उस व्यक्ति की आयु का चार गुना था। उस व्यक्ति तथा उसके पुत्र की आयु क्या है? मतलब उसके आदमी माने उस व्यक्ति और उसके पुत्र की जो आयु है वो यहां पर पूछ रहा है। तो चलिए बहुत ही कम समय में लगाते हैं। आज मैं जो है क्वेश्चन को जो है क्वेश्चन की तरफ से नहीं लगाऊंगा, आज मैं ऑप्शन की तरफ से आपको सिखा रहा हूं कि हो सकता है कि समय कम हो और ऑप्शन से ही आप जो है उस क्वेश्चन को जल्दी से लगा ले जाओ। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन से किस प्रकार से बड़े से बड़े क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो चलिए देखिए यहां पर क्या लिखा है। देखिए यहां पर लिखा है एक व्यक्ति तथा उसके पुत्र का योगफल पैंतालीस है। तो सबसे पहला काम क्या है? पहला काम है कि मैं देख रहा हूं पैंतीस और दस, ये पैंतालीस, ये पिता की उम्र है, ये पुत्र की उम्र है, पैंतालीस हो गया। यहां पर देख रहा हूं छत्तीस है, ये नौ है, तो नौ छह पंद्रह और एक हासिल तीन एक चार, ये भी पैंतालीस हो रहा है। अब यहां पर देखिए हमारी बात समझो, फिर यहां नौ छह पंद्रह तीन एक चार, ये भी पैंतालीस हो रहा है, और यहां पच्चीस है, यहां बीस दिया है, ये भी पैंतालीस हो रहा है। तो देखिए यहां चारों ऑप्शन देखने में लग रहा है कि भाई योग तो सभी जगह कह रहा है कि व्यक्ति और उसके पुत्र का योग जो है पैंतालीस, तो चारों ऑप्शन में पैंतालीस हो गया। अब ये हो गया कंफ्यूजन, लेकिन बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए क्योंकि इसको बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको बताऊंगा। अब इसकी बात अगर ये कंफ्यूजन में हो गया, इसका काम देखिए मैंने चेक कर लिया, इसको करो कैंसिल। अब आगे से बढ़ जाइए। कह रहा है आप जो ये आयु दिया है, चलिए एक एक चेक करता हूं। जैसे पिता की उम्र कितना दिया है पैंतालीस और पुत्र की उम्र दिया है दस, ठीक है। ये कब का है? ये वर्तमान आयु है। क्या कब का है? वर्तमान, अभी का जो चल रहा है। कह रहा पांच वर्ष पहले, तो भाई पांच वर्ष पहले, पहले के लिए आप सब्ट्रैक्ट करते हो, पहले कहीं मिल जाए तुरंत आप जो है घटा दोगे। तो पैंतालीस से पांच घटेगा तो बच्चा यहां पर बचेगा क्या? तीस बचेगा, और दस से पांच जाएगा पांच बचेगा। चलिए एक काम हो गया, पांच वर्ष पहले कहा तो पांच वर्ष इसमें से घटा दो। क्यों? क्योंकि पांच वर्ष पहले की आयु पूछ रहा है। जैसे अभी कोई कोई बच्चा पंद्रह साल का है तो पांच वर्ष पहले कितना रहा होगा? दस साल का रहा होगा ना, क्योंकि कि भाई आप खुद ही दिमाग लगाओ कि अभी पंद्रह का है तो पांच साल पहले कितना रहा होगा? दस साल का, ठीक है। तो कैसे दस साल आया? जो पंद्रह साल था उसमें से हमने पांच साल जो है क्या किया, घटा दिया, तो वही आपको जब पंद्रह में से दस घटाओगे तो वही आपको पंद्रह में से पांच घटाओगे तो वही दस साल आपका निकल आया। तो चलिए ठीक है, अब इसके बाद यहां पर ध्यान दीजिएगा, कह रहा है पांच वर्ष पहले, तो मैंने पांच वर्ष में से घटा दिया, पहले के लिए घटाया जाता है, बाद के लिए जोड़ा जाता है, ठीक। तो यहां पर काम हो गया पांच। अब देखिए पांच मतलब पांच वर्ष पहले पिता की आयु तीस है और पुत्र की आयु पांच वर्ष है, क्लियर हो गया होगा। आप कह रहा उनका ध्यान दीजिएगा, उनके आयु का गुणनफल। तो चलिए 30 और 5 का गुणनफल करते हैं, देखते हैं कितना आता है, 150। कह रहा है 150। और आगे क्या कह रहा है, कह रहा है उस व्यक्ति की आयु का 4 गुना था। तो व्यक्ति की आयु कितना था, कितना है बताओ, 5 वर्ष पहले 30 है, तो चलो 30 में 4 से गुणा करें। कह रहा है व्यक्ति की आयु का 4 गुना है ये, तो चलिए मल्टीप्लाई करिए इसका, तो तीन चौको बारह, एक सौ बीस, बिल्कुल नहीं है बराबर। देखिए अलग अलग नहीं हो गया क्या, तो ये ऑप्शन आपका हो गया क्या, गलत, बिल्कुल गलत ये ऑप्शन है। चलिए इसी प्रकार से सेकंड ऑप्शन उठाते हैं। बिल्कुल देखिए सेकंड ऑप्शन में क्या लिखा है, सेकंड ऑप्शन में वर्तमान आयु कितना है, एक का है 36 पिता का और पुत्र का कितना है, 9 है। क्या कह रहा है, फिर वही काम करेंगे, 5 वर्ष पहले, तो 5 वर्ष इसमें भी से, इसमें से भी क्या करेंगे, घटा देंगे, और 5 वर्ष इसमें से भी घटा देंगे, तो कितना आया ये 31 वर्ष आया, इनका कितना आ गया, 4 वर्ष आ गया। फिर क्या कह रहा है, देखिए 5 वर्ष पहले जो है पिता की आयु की मतलब व्यक्ति की आयु 31 वर्ष है और पुत्र की जो आयु है वो कितना है, वो 4 वर्ष है। अब आगे क्या कह रहा है, उनका गुणनफल, तो चलिए इन दोनों को गुणा करते हैं, तो 31 गुणे 4 किया तो कितना आ गया, चार एक नम चार, चार तीन बारह, एक सौ चौबीस आ गया। मतलब क्या है, 4 वर्ष, देखिए हमारी बात समझिए, 5 वर्ष पहले पिता की जो पिता की उम्र है और पुत्र की जो उम्र है उन दोनों का गुणनफल 124 आ गया। आगे क्या कह रहा है, तो देखिए उस समय व्यक्ति की आयु का 4 गुना था। ये व्यक्ति की आयु का मतलब कह रहा है व्यक्ति की आयु का 4 गुना था, मतलब ये जो है व्यक्ति की आयु का अगर 4 गुना करते हैं तो इसके बराबर होना चाहिए। तो चलिए करते हैं 4 गुना। व्यक्ति की आयु कितनी है, 31 वर्ष है, चलो 31 को 4 से गुना करें, ठीक है, 4 गुना करा तो चार एक नम चार और चार तीन बारह, बिल्कुल एकदम बराबर हो गया। बराबर हो गया नहीं हो गया बराबर, तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही है, ये वाला छत्तीस कामा नौ, मतलब पुत्र की आयु 9 हो जाएगी और पिता की आयु 36 हो जाएगी। तो देखिए यहां पर बिल्कुल मैंने लगाया नहीं, बिल्कुल जो है कहां से लगाया, ऑप्शन से लगाया। तो चलिए इस क्वेश्चन को अगर आपको समझ में आ गया हो तो आप जो है चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दीजिए, ठीक है, ताकि जो है हमारा भी जो है हौसला बढ़ता जाए, ताकि इस प्रकार के वीडियो हम बनाते रहें। अब आइए इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना। तो चलिए इसको कम समय में किस प्रकार लगाया जाएगा चलिए सीखते हैं। क्या लिखा है यहां पर, मोहन और सोहन के आयु का अनुपात क्रमशः सत्रह अनुपात सात है। छह वर्ष पहले यह अनुपात तीन अनुपात एक था। वर्तमान देखिए मोहन की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। सबसे पहली बात बता दूं कि इसको अगर आपको लगाने के लिए कहा जाए, मेरा पर्सनल अगर बात किया जाए तो मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता दूंगा 51। क्यों बता दूंगा, आप कारण भी आप समझिए यहां पर, क्योंकि यहां पर मोहन की पूछ रहा है और हमारे पास लिखा क्या है, मोहन और सोहन के आयु का अनुपात सत्रह अनुपाते सात है। तो देखिए मोहन का अनुपात सत्रह बन रहा है और जो है मोहन का, सोहन का सात बन रहा है। तो भाई देखिए मोहन का सत्रह बन रहा है तो मोहन का ही पूछ रहा है, तो सत्रह के पहाड़ा में कौन आता है? पचास तो आएगा नहीं, चालीस तो आएगा नहीं, अस्सी तो आएगा नहीं, कौन आएगा? इक्यावन आएगा। इसलिए मैं जान गया ओरल कि इसका आंसर इक्यावन होगा। तो चलिए इसको जो है प्रूव करके भी दिखाता हूं कि हाँ इक्यावन होगा ही नहीं होगा। तो जैसे यहां पर देखिए हमारे पास समझिएगा सत्रह और यहां पर सात है, किसका है? मोहन। देखिए मोहन का है ये, ये सोहन का है अनुपात। बात समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? अब यहां पर क्या है, सत्रह त्रिक इक्यावन, माने इसका ये तीन गुना है। तो यहां पर देखिए इक्यावन कैसे मिला हमको, इसका तीन गुना किया, सत्रह में तीन से गुणा किया तो इक्यावन आ गया। तो चलिए सात में भी तीन से गुणा कर देते हैं, तो सात में जब तीन से गुणा किया तो सात त्रिक कितना हो गया, इक्कीस हो गया। फिर कह रहा है कि अब जो, अब यहां पर बात ध्यान ध्यान दीजिएगा, फिर क्या लिखा है, इतना हो गया, ठीक। देखिए अब छह वर्ष पहले, अब छह वर्ष पहले की बात कर रहा है, तो पहले के लिए देखिए क्या होगा। अब ये तो हो गया कि किसका, कब का है ये, ये तो वर्तमान का निकला है, ये कब का है, वर्तमान की आयु निकला हुआ है। वर्तमान में जो है इक्यावन वर्ष के कौन है, मोहन है, और सोहन कितने वर्ष के हैं, इक्कीस वर्ष के हैं। बात समझ में आ गई नहीं आ गया? तो चलिए अब आगे देखते हैं क्या लिखा है। इसमें बहुत ही बेहतरीन चीज यहां पर क्या लिखा है, कह रहा है कि छह वर्ष पहले ये अनुपात तीन अनुपात एक था। तो चलो चेक किया जाए, अगर वास्तव में ये सही होगा तो ये इसको फॉलो करना चाहिए। तो यहां पर चलिए छह वर्ष पहले की बात कर रहा है, पहले के लिए क्या करते हैं, यहां पर पहले के लिए हम जो है यहां पर घटाते हैं, क्या है, जैसे छह वर्ष है तो यहां पर छह वर्ष घटाएंगे, इनमें से भी छह वर्ष घटाएंगे, तो यहां पर देखिए कितना आएगा, यहां बच गया ग्यारह, भाई एक से तो छह जाएगा नहीं तो एक उधार लेंगे, हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में से छह जाएगा तो पांच बचेगा, और यहां पर बचा चार। यहां पर देखिए कितना बचा है ग्यारह, ग्यारह में से छह जाएगा पांच बचा, और यहां पर बचा कितना, एक बचा। तो चलिए कह रहा कह रहा इन दोनों का अनुपात अगर तीन अनुपात एक आ गया तो सही है। तो चलिए करते हैं। तो देखिए यहां पर कितना दिखा है पैंतालीस, और नीचे यहां पर कितना है पंद्रह है। तो चलिए पैंतालीस लिखा अनुपात पंद्रह लिखा, काटो इसको, पंद्रह का नाम पंद्रह और पंद्रह तीन पैंतालीस, तो कितना अनुपात आ गया तीन अनुपात एक, बिल्कुल वही चीज आ गया देखिए जो यहां पर कहा गया। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। तो आंसर कौन होगा आपका, यही इक्यावन होगा। बात समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? तो चलिए ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। अगर आप जैसे मान लीजिए कि नहीं आप जान पा रहे हो, आप इसको कैसे लगाओगे, यहां पर लगा के भी देख लीजिए। अगर आपके माइंड में है पहले पचास से शुरू कर दीजिए, तो क्या लिखोगे सत्रह, लेकिन सत्रह में कितनी गुना गया, ये जाएगा ही नहीं। तो इसलिए आपको इसमें ज्यादा समय बर्बाद करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर हाँ आप लगाना भी चाहो कि दूसरे तरीके से सर इसको बता दीजिए, थोड़ा सा लॉन्ग भले भले हो जाए लेकिन बता दीजिए इसको, तो बिल्कुल मैं दूसरा भी तरीका बता दूंगा। देखिए पिता, देखिए मोहन की आयु जो है कितना है, मोहन की आयु जो है वो सत्रह के अनुपात में है और ये सात में है। तो चलिए यक्स यहां पर सटा दीजिए दोनों के पास में, सट गया कि नहीं सट गया। अब क्या होगा, ये क्या लिखा है, रेशियो लिखा है, रेशियो का मतलब क्या होता है, भाग होता है। तो यहां पर हो जाएगा सत्रह यक्स बटे सात यक्स हो गया। बोलो क्लियर हो गया नहीं हो गया? अब आगे देखिए कह रहा है छह वर्ष पहले, तो पहले के लिए मैंने बताया कि देखिए पहले आता है, देखिए हमारी बात समझिए, पहले क्या आता है, पहले आता है, पहले का मतलब पूर्व, आप इसे पूर्व भी कहते हो, ठीक है। फिर उसके बाद आता है वर्तमान, वर्तमान आता है। वर्तमान के बाद क्या आता है? बाद, जिसे पश्चात भी बोलते हैं। तो अगर पहले से किधर जा रहे हो वर्तमान की तरफ, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ध्यान दीजिएगा, पहले से अगर वर्तमान की तरफ जा रहे हो तो आपको प्लस करना पड़ेगा, और वर्तमान से बाद की तरफ जा रहे हो तब भी प्लस करना पड़ेगा। लेकिन याद रहना कि बाद से वर्तमान की तरफ लौट रहे हो तो माइनस करना पड़ता है, और या वर्तमान से पहले की तरफ जा रहे हो तो माइनस करना पड़ता है। तो ये जो आयु, ये, ये जो अनुपात दिया है ये वर्तमान का है, तो यहां पर छह वर्ष पहले माने वर्तमान से किधर जा रहे हो, पहले की तरफ जा रहे हो, तो पहले की तरफ जब जाओगे तो आपको माइनस करना पड़ेगा। तो कितना माइनस करोगे, यहां पर लिखा है छह, तो आप छह इसमें से भी माइनस कर दो, छह यहां से भी माइनस कर दीजिए। अब इसके बाद देखिए जब छह माइनस कर दोगे तो कह रहा है कि अनुपात कितना हो जाएगा, तीन तीन अनुपात एक, मतलब तीन बटे एक हो जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं आंसर क्या आता है। तो यहां पर देखिए ध्यान दीजिएगा, अब इसका गुणा इसमें होगा तो एक का सत्रह में करेंगे तो सत्रह एक्स हो जाएगा और यहां छह हो जाएगा, और सात से इसमें करेंगे तो क्या आएगा, सात से देखिए सात से तीन में करेंगे तो सात त्रिक इक्कीस एक्स हो गया, और सात से देखिए छह में करेंगे तो छह त्रिक अठारह, ओ सॉरी देखिए तीन से सात में करेंगे तो देखिए सात त्रिक इक्कीस एक्स हो गया, और तीन से जब छह में करेंगे तो तीन छंग अठारह हो गया। क्लियर हो गया नहीं हो गया? तो चलिए ठीक है, अब आगे देखिए क्या होगा, इसको इधर लाता हूं, इसको उधर ले जाता हूं, तो क्या होगा, ये इधर माइनस है, इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, और यहां पर माइनस छह तो पहले से था ही, यहां पर देखिए इक्कीस प्लस से है, इक्कीस एक्स, इधर देखिए ये प्लस है, उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो सत्तर एक्स माइनस हो गया। अब यहां पर देखिए अट्ठारह से अगर छह जाएगा, ध्यान दीजिएगा अट्ठारह से कौन जाएगा, अट्ठारह से छह जाएगा तो यहां बचेगा बारह। यहां पर देखिए इक्कीस है, इक्कीस से अगर सत्रह जाएगा तो कितना बचेगा, सत्रह तीन बीस, देखिए सत्रह तीन बीस एक इक्कीस, चार बचा तो चार एक्स हो गया। तो काट दीजिए चार एक नम चार, चार तीन बारह, तो एक्स की वैल्यू कितना आ गया, बा एक्स की वैल्यू तीन आ गया। ठीक, अब किसकी आयु पूछ रहा था इसमें, मोहन की पूछ रहा है, तो चलो मोहन की आयु कहां रख देंगे, पर इसमें रखेंगे ना जो वर्तमान आयु है, तो क्या है ये सत्रह, तो यहां पर रख देंगे तो सत्रह गुणे एक्स की जगह कितना निकला तीन, तो सत्रह त्रिक इक्यावन हो जाएगा। तो देखिए इक्यावन वर्ष आ गया ही नहीं आ गया। तो आप इस तरीके से लगाना चाहोगे तब भी लगा सकते हो। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छे से प्लीज समझ में आ गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक जरूर कर दिया करो ताकि हमारा मनोबल बढ़ता जाए और ताकि इस तरीके के क्वेश्चन को हम लगाने में हमारा दिल भी लगे और इसको हम लगाएं। ठीक है, धन्यवाद।